साथ्योब बनारस की कनेक्टिविटी हमेशा से हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथ्मिक्ता रही है। काशी वाशियों का और काशी आने वाले हर परियटर, हर सधलु का समय, सडग जाम में न व्यर्थवो, इसके लिए नए इंफस्तेक्टिर का निर्मान किया जा रहा है। बनारस में आज एरपोर्ट पर सुविधाएं बढ़ रही हैं, बाबतपूर से शहर को कनेक्ट करने वाली सडग भी अब बनारस की नई पहचान बनी हैं। आज एरपोर्ट पर दो पैसेंजर बॉर्डिंग ब्रीच उसका लोकारपन होने के बाद इन सुविधाओं को और विस्तार होगा। इन विस्तार इसलिए भी जरूरी हैं क्योंकि छे वर्स पहले यह आपने मुझे आपके सेवा करने का आउसर दिया। उसके पहले बनारस में हर दिन 12 फ्लाइट चलती थी। आज इससे चार गुणा यानि 48 फ्लाइट चलती हैं 48 फ्लाइट यानि बनारस में सुविधाएं बढ़ती देख बनारस आने वाले लोगों के संख्या भी बढ़ रही है। भाईव और बहनों बनारस में तयार हो रहा आधुनिक इंफ्रास्रक्चर यहां रहने वाले और यहां आने वाले दोनों ही तरह के लोगों का जिवन आसान बना रहे हैं। एरपोर्ट से जुड़ी कनेक्टिविटी के साथ साथ रिंग रोड हो, महमूर गंच मनुवाडी फ्राइ ओवर हो, एनेच 56 का चावडी करन हो, बनारस आज रोड इंफ्रास्रक्चर का भी काया कल्ब होते देख रहा है। शहर के भीतर और आसपास के इलाकों में भी सडकों की तस्विर बडली है। आज भी वारा नसी के अलग-अलग शेत्रों के लिए सडक निर्मान कारियोगा का काम शुरू हुआ है। नेशनल हावे, फूलवरिया, लहरतारा मार्क, वरुना नदी और तीन पूल और कई सडकों का निर्मान ऐसे कितने ही काम हैं जो आने वाले समय में बहुत जल्दी पूरे होने वाले हैं। रोडवेज के इस नेटवर्क के साथ साथ बनारस अब वाटर वेज की कनेक्टिविटी में भी एक मोडेल बन रहा है। हमारे बनारस में आज देश का पहला इनलेन वाटर पॉर्ट बन चुका है।